हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल pradeepedubodh पर। आज आप सभी के लिए जून दो हज़ार चौबीस का करंट अफेयर लेकर आए हैं, जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। तो आइए क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले, यदि आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करके उसे शेयर भी कर दीजिए। तो आइए, आज का पहला प्रश्न है, अजीत डोभाल किस पद पर सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले व्यक्ति हैं? जिसका ऑप्शन ए है भारत के महाधिवक्ता, बी नीति आयोग के उपाध्यक्ष, सी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार और डी प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव। तो अजीत डोभाल जो है सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले व्यक्ति जो हैं वह राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में है ना। चलिए इसका कुछ विस्तृत विश्लेषण भी हम लोग पढ़ लेते हैं। भारत सरकार के एक आदेश के अनुसार अजीत डोभाल को तीसरे कार्यकाल के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने दस जून से डोभाल की नियुक्ति को मंजूरी दे दी। डोभाल सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले पहले एन एस ए है। तो डोभाल को पहली बार साल दो हज़ार चौदह में इस पद पर नियुक्त किया गया था। इनका दूसरा कार्यकाल दो हज़ार उन्नीस में शुरू हुआ था और पाँच जून को समाप्त हुआ है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, किसे हाल ही में दोबारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रधान सचिव नियुक्त किया गया है हाल ही में? जिसका ऑप्शन ए है नृपेंद्र मिश्रा, बी है डॉक्टर प्रमोद कुमार मिश्रा, सी है प्रमोद तिवारी, डी है अभय कुमार सिन्हा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर कुमार मिश्रा। चलिए थोड़ा विस्तृत विश्लेषण कर देख लेते हैं। तो डॉक्टर प्रमोद कुमार मिश्रा को जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सचिव नियुक्त किया गया है। पूर्व आई ए एस अधिकारी डॉक्टर प्रमोद कुमार मिश्रा को दोबारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रधान सचिव नियुक्त किया गया है। कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग की ओर से जारी एक आदेश के अनुसार कैबिनेट की नियुक्ति समिति एस सी सी ने छह जून से इस पद पर डॉक्टर मिश्रा की नियुक्ति को मंजूरी दे दी।
उन्होंने दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार उन्नीस के दौरान प्रधानमंत्री के अतिरिक्त प्रधान सचिव के रूप में कार्यरत थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का तीसरा प्रश्न है, Dedicated Freight Corridor Corporation of India Limited के अगले एम डी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जिसका ऑप्शन ए है राजीव कुमार, बी है अभिषेक सिंह, सी है प्रवीण कुमार और डी है अभिमन्यु रामचंद्रन। तो Dedicated Freight Corridor Corporation of India Limited के अगले एम डी जो है नियुक्त किया गया है प्रवीण कुमार को। तो प्रवीण कुमार जो है रेल मंत्रालय के तहत एक सार्वजनिक उपक्रम Dedicated Freight Corridor Corporation of India Limited के अगले प्रबंधक एम डी होंगे। सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड पैनल द्वारा इस पद के लिए उनकी सिफारिश की गई है। वर्तमान में वह D F C C I L में ही कार्यकारी निदेशक के रूप में कार्यरत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स दो हज़ार चौबीस में भारत की रैंक क्या है? जिसका ऑप्शन ए है एक सौ बीस, बी है एक सौ तेईस, सी है एक सौ सत्ताईस, डी है एक सौ उनतीस। तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स दो हज़ार चौबीस में भारत की जो रैंक है वह एक सौ उनतीसवां रैंक है। चलिए इसके विस्तार में थोड़ा विश्लेषण कर लेते हैं। भारत का स्थान कितना हो गया? एक सौ उनतीसवां। विश्व आर्थिक मंच ने हाल ही में ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स दो हज़ार चौबीस की रिपोर्ट पेश की है। पिछले साल की तुलना में भारत इस साल दो स्थान नीचे खिसक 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 कर एक सौ उनतीसवें स्थान पर आ गया है, है ना, पिछले साल की तुलना में। पिछले एक दशक से पहले स्थान पर रहने वाला आइसलैंड ने इस साल भी अपना पहला स्थान क्या हुआ बरकरार रखा है। भारत के पड़ोसी देशों की बात करें तो भारत से पहले बांग्लादेश निन्यानवे स्थान पर है, नेपाल एक सौ ग्यारहवें स्थान पर है, श्रीलंका एक सौ पच्चीसवां स्थान पर है, भूटान एक सौ चौबीसवां स्थान पर है और वही पाकिस्तान जो है एक सौ पैंतालीसवें स्थान पर जो है बनाए हुए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पेमा खांडू ने पेमा खांडू ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली है? तो पेमा खांडू ने अरुणाचल प्रदेश, जी हाँ, अरुणाचल प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली है, है ना। चलिए इसका विश्लेषण कुछ देख लेते हैं।
पेमा खांडू ने लगातार तीसरी बार अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। उन्होंने उन्हें हाल ही में भारतीय जनता पार्टी के विधायक दल का नेता भी जो है चुना गया था। एक समारोह में राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल सेवानिवृत्त अब हो चुके हैं के टी परनायक ने उन्हें शपथ दिलाई। खांडू के साथ दस अन्य मंत्रियों ने भी शपथ ली है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने मंगल ग्रह पर स्थित एक क्रेटर का नाम किसके नाम पर रखा है? अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने मंगल ग्रह पर स्थित एक क्रेटर का नाम जो है किसके नाम पर रखा है? ऑप्शन ए है professor Devendra Lal, C option B है सी वी रमन, सी है सत्येंद्रनाथ बोस और डी है विक्रम साराभाई। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रोफेसर देवेंद्र लाल। तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ जो है मंगल ग्रह पर थारिस ज्वालामुखी क्षेत्र के भीतर स्थित तीन नए क्रेटरों को भारत के विज्ञान समुदाय और भारतीय स्थानों के नाम पर रखे हैं। सबसे बड़े क्रेटर का नाम जो है प्रोफेसर देवेंद्र लाल के सम्मान में लाल क्रेटर रखा गया है। वही मुरसान क्रेटर का नाम भारत के उत्तर प्रदेश के मुरसान शहर से लिया गया है, जबकि हिलसा क्रेटर का नाम जो है भारत के बिहार के हिलसा शहर के नाम पर रखा गया है। तो ध्यान रखिएगा, तीन क्रेटर जो है स्थापित किया गया है नए, और उन तीनों नए क्रेटर में सबसे बड़े क्रेटर का जो है का जो नाम जो है प्रोफेस प्रोफेसर देवेंद्र लाल के सम्मान में, और दूसरा जिसको लाल क्रेटर रखा गया है वही दूसरा क्रेटर जो है भारत के उत्तर प्रदेश के मुरसान शहर से लिया गया, जिसका नाम रखा गया है मुरसान क्रेटर। और तीसरा जो है हिलसा क्रेटर जो बिहार के हिलसा शहर से नाम पर रखा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी किया गया है? किसके द्वारा कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी किया गया है? A World economy Economic Forum, B World Bank, C UNESCO के द्वारा और इनमें से कोई नहीं। तो हाल ही में जो है कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स जो जारी किया है गया है वह वर्ल्ड बैंक के द्वारा। चलिए इसका विश्लेषण देख लेते हैं। विश्व बैंक ने हाल ही में S and P Global Market Intelligence के सहयोग से कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी किया गया है। सी पी पी आई दुनिया भर के पाँच चार सौ पाँच बंदरगाहों के व्यापक डेटा सेट पर आधारित है। कितने? तो चार सौ पाँच बंदरगाहों, जो अब तक का सबसे बड़ा डेटा सेट है। तो बता दें कि विशाखापत्तनम पोर्ट अथॉरिटी ने इस रैंकिंग में अठारहवां स्थान जो है वह हासिल किया है, विशाखापत्तनम पोर्ट अथॉरिटी ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का आठवां प्रश्न है, भारतीय सेना के अगले प्रमुख के रूप में किसे नामित किया गया है? तो भारतीय सेना के अगले प्रमुख के रूप में जो है नामित किया गया है किसे? तो उपेंद्र द्विवेदी को। ध्यान रखिएगा, उपेंद्र द्विवेदी को। चलिए नेक्स्ट इसका विश्लेषण देख लेते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी भारतीय सेना के अगले प्रमुख होंगे। उपेंद्र द्विवेदी तीस जून को जनरल मनोज सी पांडे से सेना प्रमुख पद का पद संभालेंगे, है ना। इससे पहले कौन थे? तो मनोज सी पांडे। सैनिक स्कूल रीवा के पूर्व छात्र लेफ्टिनेंट जनरल द्विवेदी को अठारह दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को अठारह जम्मू और कश्मीर राइफल में नियुक्त किया गया था। लेफ्टिनेंट जनरल द्विवेदी ने सेना मुख्यालय में उप प्रमुख के रूप में काम किया है और हिमाचल प्रदेश में नौवीं कोर का नेतृत्व भी किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का नौवां प्रश्न है, ओडिशा के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? धर्मेंद्र प्रधान, बी है मोहन चंद्र चरण माझी, सी है नवीन पटनायक और सी है सुब्रमण्यम जयशंकर। तो उड़ीसा के नए मुख्यमंत्री के रूप में जो है मोहन चरण माझी के रूप में जो है शपथ ली है। चलिए मोहन चरण माझी के बारे में जानते हैं। मोहन चरण माझी ने उड़ीसा के पंद्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में के तौर पर जो उसने क्या किया है, मुख्यमंत्री के शपथ पद ग्रहण किया है, शपथ लिया है। उड़ीसा विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने क्या किया, अठहत्तर सीटों पर जीत दर्ज किया। चौबीस साल बाद सत्ता में लौटी है। इस बार वह चार बार विधायक भी रह चुके हैं और अनुसूचित जनजाति से आते हैं। वही कनक वर्धन सिंह देव और पार्वती परि परिदा जो है वो उप मुख्यमंत्री के तौर पर जो है शपथ ली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? चंद्रबाबू नायडू, पवन कल्याण, नारा लोकेश, डी राजा। तो आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो चंद्रबाबू नायडू, है ना। तो चंद्रबाबू बाबू नायडू जो है तेलुगु देशम पार्टी टी डी पी के प्रमुख एन चंद्रबाबू नायडू ने अपने चौथे कार्यकाल के लिए आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में जो है उसने शपथ ली है। वही जनसेना पार्टी के अध्यक्ष पवन कल्याण उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। तो बता दें कि नायडू के साथ चौबीस अन्य नेताओं ने, ने भी मंत्री पद की शपथ ली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स दो हज़ार चौबीस में भारत की रैंक क्या है? तो क्वेश्चन रिपीट हो गया, तो इसका आंसर हो जाएगा एक सौ उनतीस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेमा खांडू ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली है? ये भी क्वेश्चन रिपीट हो गया, इसका राइट आंसर अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने मंगल ग्रह पर स्थित एक क्रेटर का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो प्रोफेसर देवेंद्र लाल के नाम पर। ये भी क्वेश्चन रिपीट हो गया। इसमें तीन नए क्रेटर बने हैं, जिसका सबसे बड़ा क्रेटर का जो है नाम जो है प्रोफेसर देवेंद्र लाल के पर रखा गया है, जिसको लाल क्रेटर के नाम से भी जाना जाता है। चलिए हल्का आज का चौदहवां प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा कंटेनर पोर्ट परफॉर्मेंस इंडेक्स जारी किया गया है? ये भी क्वेश्चन हो, रिपीट हो गया, वर्ल्ड बैंक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासा द्वारा नासा भारत में किस आई I T के साथ मिलकर मल्टी ड्रग्स प्रतिरोधी रोगजनकों पर शोध कर रहे हैं? तो I I T Delhi, I I T Madras, I I T Banarasi, I I T Mumbai. तो नासा जो है भारत में किस आई I T के साथ मिलकर मल्टी ड्रग्स प्रतिरोधी रोग जनकों पर शोध कर रहे हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आई I T Madras, है ना। तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास, आई I T Madras और नासा की जेट प्रोपल्सन लेबोरेटरी के शोधकर्ता अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर मल्टी ड्रग्स प्रतिरोधी रोगजनकों पर शोध कर रहे हैं। आई I T Madras और नासा के नासा के जे पी एल के बीच सहयोगात्मक प्रयास वैज्ञानिक ज्ञान को आगे बढ़ाने और अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी को बढ़ावा देगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? सभी को पता होगा। तो जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन जो है इटली में किया जा रहा है। चलिए कुछ विश्लेषण पढ़ लेते हैं हम लोग। जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन इटली में किया जा रहा है। जी सेवन एक अंतर सरकारी राजनीतिक एवं आर्थिक मंच है जिसमें France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल है। तो जी सेवन में कुल कितने देश शामिल है? तो सात देश शामिल है, जिनमें कौन कौन है? तो फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, जापान है, यूनाइटेड किंगडम है और संयुक्त राज्य अमेरिका। जी सेवन की स्थापना जो हुई थी उन्नीस सौ पचहत्तर में हुई थी। उन्नीस सौ नब्बे के दशक के अंत में जी एट बनाकर रूस को भी इसमें शामिल किया गया था, लेकिन क्रीमिया पर कब्जे के बाद दो हज़ार चौदह में क्या किया, इसे निलंबित कर दिया गया। किसे? तो रूस को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे पुल पर भारतीय रेलवे ने पहला ट्रायल रन पूरा किया, वह किस नदी पर है? चिनाब नदी पर। वह किस नदी पर है? चिनाब नदी पर। चलिए इसके बारे में कुछ विश्लेषण पढ़ लेते हैं। केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने घोषणा की कि संगलदान रियासी ट्रेन का पहला ट्रायल रन पूरा हो गया है, जो दुनिया के सबसे ऊंचे पुल चिनाब को पार करने का एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। यह पुल जम्मू और कश्मीर क्षेत्र में चिनाब नदी के ऊपर तीन सौ उनसठ मीटर लगभग एक सौ नौ फीट ऊपर बनाया गया था और वह एफिल टावर से लगभग पैंतीस मीटर क्या है, ऊंचा है। किस नदी पर बनाया गया? तो चिनाब नदी, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक्सरसाइज रेड फ्लैग दो हज़ार चौबीस का दूसरा संस्करण यू एस में कहाँ आयोजित किया गया है? एक्सरसाइज रेड फ्लैग दो हज़ार चौबीस का दूसरा संस्करण Nellis air force base Nevada में, Eielson air force base Alaska में, Luke air force base Arizona में और इनमें से कोई नहीं। तो एक्सरसाइज रेड फ्लैग दो हज़ार चौबीस का दूसरा संस्करण जो है Eielson air force base Alaska में जो है आयोजित किया गया है।
चलिए इसका कुछ विश्लेषण देख लेते हैं। भारतीय वायुसेना की एक टुकड़ी ने संयुक्त राज्य वायुसेना के Eielson air force base Alaska में चार जून से चौदह जून दो हज़ार चौबीस तक आयोजित अभ्यास रेड फ्लैग दो हज़ार चौबीस है ना में भाग लिया। यह रेड फ्लैग दो हज़ार चौबीस का दूसरा संस्करण था, जिसमें अमेरिकी वायुसेना द्वारा वर्ष में चार बार आयोजित किया जाता है। इस अभ्यास में भारत के अलावा सिंगापुर, यूनाइटेड किंगडम, नीदरलैंड की एयरफोर्स ने भी क्या किया था, भाग लिया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जीमैक्स अभ्यास का कौन सा संस्करण दो हज़ार चौबीस में आयोजित किया गया? छठा, सातवां, आठवां और नौवां। तो जीमैक्स अभ्यास का कौन सा संस्करण दो हज़ार चौबीस में आयोजित किया गया? तो इसका आठवां संस्करण। हाल ही में जीमैक्स अभ्यास दो हज़ार चौबीस जापान के योकोसुका में आयोजित किया जा रहा है। जीमैक्स का आठवां संस्करण है। दो हज़ार बारह में प्रारंभ हुआ था। यह अभ्यास में हार्बर और समुद्री दोनों फेज के अभ्यास शामिल हैं। भारतीय नौसेना के स्वदेशी stealth frigate I N S Shivalik इस द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास में भाग ले रहा है। ध्यान रखिएगा, भारतीय नौसेना के स्वदेशी stealth frigate I N S Shivalik इसमें भी द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास में जो है वो वो भी भाग ले रहा है। वही जापान जो है, जापान की ओर से guided missile destroyer J S Yugiri भाग ले रहा है जापान की ओर से। चलिए लास्ट क्वेश्चन आज का, दक्षिण अफ्रीकी संसद द्वारा दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति के रूप में किसे पुनर्निर्वाचित किया गया है? दक्षिण अफ्रीकी संसद द्वारा जूलियस मैलेमा को, जैकब जुमा को, सीरियल रामफोसा को, थाबो मबेकी को। तो दक्षिण अफ्रीकी संसद द्वारा जो है दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति के रूप में किसे निर्वाचित किया गया है? तो सिरिल रामफोसा को। ध्यान रखिएगा, सिरिल रामफोसा जो है दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति बने हैं। चलिए इसका विश्लेषण देख लेते हैं। दक्षिण अफ्रीकी सांसद ने सातवीं संसद की नेशनल असेंबली की पहली बैठक के दौरान शुक्रवार को अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस ए एन सी के द्वारा अध्यक्ष जो है सिरिल रामफोसा को दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति के रूप में जो है फिर से चुना गया है। यह दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति के रूप में रामफोसा का दूसरा कार्यकाल है। उन्होंने पहली बार पंद्रह फरवरी दो हज़ार अठारह को पदभार संभाला। फिर दो हज़ार उन्नीस के चुनावों के बाद बाईस मई दो हज़ार उन्नीस को चुने गए थे। तो इस तरह आज का ये करंट अफेयर जून मंथ का Weekly current affair जो परीक्षा के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। तो आप लोगों को अब यह प्रश्न, यह वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक करके और उसे शेयर भी कर दीजिए। धन्यवाद।